Awakning with Brahma Kumaris.
Om Shanti. Awakning with Brahma Kumaris इसमें आज फिर आपके साथ है और आज फिर बात करेंगे Dadi janki की। जी हाँ, Brahma Kumaris की एडमिनिस्ट्रेटिव हेड और लगभग 75 साल से जो ज्ञान में है, किस तरह से उन्होंने अपने जीवन में ज्ञान को उतारा, उनका एक एक शब्द हम सबको बहुत इंस्पायर करता है और उन्हीं के शब्दों को लेकर आज हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी। Om shanti.
Om Shanti.
सिस्टर शिवानी, अब बहुत सी फेमिलियरिटी है Dadi janki के साथ, लेकिन बहुत से कई नए लोग भी जुड़ते हैं। हम चाहेंगे कि आप हमारे साथ शेयर करें Dadi janki के बारे में कुछ बातें।
Dadi Janki now administrative head of the Brahma Kumaris and, uh, पिछले तीन सालों से जब, uh, दादी प्रकाश मणि जी जो पहले एडमिनिस्ट्रेटिव हेड थे, उन्होंने जब अपना पुराना शरीर त्यागा, then Dadi Janki became the administrative head. उससे पहले वो लंदन में रहते थे और वो इंडिया से बाहर जितने सेंटर्स हैं, 130 कंट्रीज़ में जितने सेंटर्स हैं, उनके पीछे की मोटिवेटिंग फोर्स रही हैं, ड्राइविंग फोर्स रही हैं, ऑफ कोर्स पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, बट डायरेक्टली वेरी रिस्पॉन्सिबल सारे सेंटर्स जो ऑल आउटसाइड इंडिया खुले हैं, क्योंकि एक एक सेंटर एक फॉरेन कंट्री में खुलना अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रोसेस होता है। कहीं कल्चर्स अलग हैं, कहीं तो रिलीजन्स ही अलग हैं, बहुत सारी ऐसी बातों को और चैलेंजेस को क्रॉस करना पड़ता है। And she has done it only with the power of yoga, with the power of meditation. Uh, she was sharing one day with us कि जब मुझे पहली बार ये डायरेक्शन मिला कि लंदन जाना है, तो मैंने सोचा इंग्लिश भी नहीं आती, बोलना भी नहीं आएगा किसी से, तो मैं ज्ञान भी कैसे शेयर करूँगी, कुछ भी नहीं शेयर कर सकती, they do not understand me and I also do not understand them, तो मैं करूँगी क्या वहाँ जाकर। तब बाबा ने जैसे कि कहा कि जो बाबा की अनुभूति है वो करानी है, ज्ञान बहुत सारे भाई बहनें हैं वो सुनाएँगे, ये just with the power of vibration.
भाषाओं की ज़रूरत नहीं है,
और वो हमने इन पिछले चालीस वर्षों में देखा, जबकि दादी ये कितने सारे देशों में जाकर ये सिर्फ योग की पावर, वाइब्रेशंस की भासना, उससे ही आत्माओं को परमात्मा से जोड़ दिया है। You know, it's because when you sit in front of a soul who's carrying that very high energy field, आपको शब्दों की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ तक कि होता कि बहुत सारे लोग जिन्होंने कोर्स किया या ज्ञान का परिचय मिला, उनके मन में बहुत क्वेश्चंस चल रहे होते हैं, फिर वो बहुत डिबेट करते हैं कई बार, स्पेशली डिफरेंट कल्चर्स में, अलग बिलीफ सिस्टम्स में, तो बहुत डिस्कशंस चलते हैं, चलते हैं, चलते हैं, एंड इतनी डिस्कशंस होते होते भी क्लैरिटी नहीं आ रही होती। एंड फिर वो दादी से मिलते हैं एंड सारे क्वेश्चंस, एंड फिर वो जब मिलने से पहले सोचते हैं हम दादी से पूछेंगे कि इसका आंसर, इसका आंसर, हाँ सारी चीज़ें।
पूरी एक लिस्ट बना के।
And after meeting it's the power of silence जो सारे क्वेश्चंस फिनिश करता है, क्योंकि आप पूछोगे आत्मा क्या है, कैसी है, क्या करे, लेकिन दादी के सामने बैठकर तो आत्मा अनुभव हो जाता है
हम्म, कि वो क्या है। यस,
अपने आप को भी। It's not only about her, when someone who is soul conscious and you sit in front of her, you experience soul consciousness.
hmm,
अभी तक आप डिस्कस कर रहे थे Soul कॉन्शियसनेस एंड उनकी प्रेजेंस में आप Soul कॉन्शियसनेस, आप परमात्मा के प्यार को अनुभव कर देते हैं, तो उसके बाद क्वेश्चंस फिनिश हो जाते हैं। So it's a very beautiful experience.
I think you know एक ऐसा मुकाम जब सारे सवाल गिर जाएँगे कहा जाता है,
एब्सोल्युटली, क्योंकि अनुभव, अनुभव क्वेश्चन से बहुत ऊपर चला जाता है।
तो वही। और आज चलते हैं उनके पास <laughs> और उनके शब्दों को प्राप्त करते हैं।
डेफिनेटली।
दुनिया में रहने वाले भाई बहनों को कहते हो, भाई मेरे या बहनें, संसार में बैलेंस रखो, फंस नहीं जाओ उसमें। योग पहले रहे, कर्म पीछे रहे, संबंध रहे, बैलेंस अच्छा रहेगा। कोई भी सौदा करना होता है, आप ग्रोसरी के दुकान पर जाओ, अच्छा माल बैलेंस अच्छा रखता है, विश्वास बैठेगा, उसके पास ही जाएँगे। चाहे जवारी के पास जाओ, सच्चाई की जो दिल में सच्चाई जो है ना, अच्छी भावना औरों को भगवान के पर बिठाती है। नाम भगवान का लेवे, काम और कुछ करे तो ब्लेसिंग नहीं मिलेंगी। नाम लेवे मैं परमात्मा का हूँ, काम क्या कर रहा है, सोच क्या रहा है, बोल क्या रहा है। वैसे दिन पहले भी हम कहते भगवान तो अंतर्यामी है, तो सबको जानता है, पर जब बच्चा बनी हूँ तो वो मेरे पर ध्यान रखता है, इसके अंतर में क्या चलता है, क्या करती है अंदर। अंदर एक बात दूसरी तो नहीं है। ब्लेसिंग तभी मिलेंगी जब मैं ब्लिसफुल रहेंगी। ब्लेसिंग बैलेंसिंग ब्लिसफुल है, जब सदा ही आनंद है।
सिस्टर शिवानी, जिस तरह से दादी ने कहा कि बैलेंस, अब यहाँ जो बात दिख रही है बैलेंस, अभी तक हम जब सोचते थे कि बैलेंस मतलब आ, काम में, घर में, यू नो चारों जो एस्पेक्ट्स हैं, सोशल, फिजिकल, इस तरह की जो लाइफ है उसका बैलेंस। यहाँ I just want to know किस बैलेंस की बात कर रही हैं दादी?
आज दिन तक जब भी हम स्पिरिचुअलिटी की, Meditation की, अब तो फिर भी थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन आ रहा है, लेकिन हम कहते थे ये सब कब के लिए है, रिटायरमेंट के बाद। अभी और यू नो अगर कोई करता भी था, I remember when in my college days I started meditation, people would say क्या बात है, कोई प्रॉब्लम है लाइफ में, यू नो कुछ, हाँ कुछ हो गया।
कहीं धोखा मिला है, यू नो?
अभी भी जो भी मेरे फ्रेंड्स और उस समय के सोशल सर्कल वो मिलते, कहते जीवन में कुछ हो गया था जो ये करना शुरू कर दिया। मीन्स इसको स्पिरिचुअलिटी को।
जीवन का एक नॉर्मल हिस्सा कभी नहीं माना। ये सोचा रिटायरमेंट के बाद, या फिर वो लोग इसकी तरफ जाएंगे जो जीवन की नॉर्मल एक्टिविटी से एस्केप करते हैं, रेडी नहीं है फेस करने के लिए, या फिर वो जाएंगे जिनके साथ कोई ट्रेजेडी हो गई है। Normal people don't need to go. तो तब हमने उसको अपने जीवन का हिस्सा नहीं माना। आज भी किसी को कहें आप Meditation सीखें तो पहले अपने पूरे काम की लिस्ट बताएंगे, ये मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, फिर अगर टाइम मिलेगा तो हम Meditation करेंगे।
तो मैं कब करूं? मतलब ये मेरे को सुबह तो मेरी ज़िंदगी ऐसे ऐसे बटी हुई होती है।
तो दादी ने आज कहा पहले योग फिर कर्म।
हम्म।
ये नहीं कि मैं कर्म सारे कर लूँ फिर अगर टाइम मिलेगा तो योग कर लूँगा, क्योंकि अगर पहले योग फिर कर्म, इट्स लाइक मोबाइल मुझे सारा दिन यूज़ करना है तो पहले चार्ज देन यूज़, नॉट कि नहीं मुझे तो टाइम ही नहीं है उसको थोड़ी देर चार्जर से लगाने के लिए, पहले यूज़ कर लूँ फिर चार्ज रात को।
हम्म।
नो, पहले चार्ज फिर यूज़। तो योग मीन्स चार्जिंग, योग means yes, because then you are always charged in the whole day.
खत्म नहीं होगा फिर आपका charging है।
तो इसलिए दादी ने कहा वो बैलेंस, ये नहीं कि ये करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। तो स्पिरिचुअलिटी हमारे जीवन का एक इंटेग्रल हिस्सा बन जाए राइट फ्रॉम चाइल्डहुड, तो तब हम जो भी कर्म करेंगे परमात्मा की याद में रहकर जो भी कर्म होगा वो हर कर्म कितना एक्यूरेट होगा। और उसी को दादी ने इतनी ब्यूटीफुली बताया कि फिर आपके हर कर्म में भी बैलेंस आ जाएगा, कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। और जो उन्होंने कहा कि आज कितने लोग हमें ऐसे मिलते हैं जो कहते हैं हाँ जी हम करते हैं, हम भगवान का नाम लेते हैं, हम कई बार कोई संस्था का नाम भी ले लेंगे, हम यहाँ यहाँ जाते हैं, लेकिन कर्म कैसा है आपका सारा दिन। और दादी ने बिजनेस का भी एग्जाम्पल लिया कि वहाँ पे आपका कर्म कैसा है।
हम्म।
ये तो नहीं कि नाम भगवान का और कर्म कोई और, सोच कोई और, बोल कोई और। तो वो तब होगा जब आप कर तो रहे हैं लेकिन आपने योग नहीं लगाया है, इसलिए आपकी चार्जिंग नहीं हुई है। तो आप फलां संस्था में जा तो रहे हैं लेकिन योग नहीं किया, तो आपके अंदर ताकत नहीं है कि उस चार्जिंग को अपने कर्म में लाने की। फिर आप कहेंगे कि हाँ हम Meditation तो करते हैं लेकिन ऑनेस्टी से बिजनेस तो नहीं हो सकता।
हम्म। Yes, you know, there's so much of discrepancy.
Then you cannot say that I am practicing spirituality. Then you cannot, because then I do not have the power to practice the normal universal values. बहुत बड़ी बात नहीं है। We are not even saying कि Soul कॉन्शियसनेस, वो तो एक अलग normal universal values of you know honesty, basic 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 values को भी आज हमने कहा कि ये तो पॉसिबल नहीं है।
Humanity, हाँ, sincerity.
क्यों? डिस्चार्ज थे। तो डिस्चार्ज के लिए वो आज हाँ मुश्किल है क्योंकि वातावरण थोड़ा सा चैलेंजिंग है, लेकिन जो चार्ज्ड है द वैल्यूज शुड फ्लो।
तब हम कहेंगे कि जो जिसका नाम ले रहे हो वो ही फिर थॉट, वर्ड और एक्शन में है। तो अपने आप के साथ ये चेकिंग ज़रूर करनी चाहिए कहने के लिए, क्योंकि आजकल Meditation और स्पिरिचुअलिटी भी एक कॉन्वर्सेशन का हिस्सा सिर्फ बन चुकी है। You know, it's becoming like a status symbol कि मैं ये Meditation करता हूँ, आप क्या करते हैं, it's become like the in thing आजकल। लेकिन is it showing in my action, is it showing in my thoughts, words and actions? That I have to ask myself. So it should not be just for conversation, it should flow from me outside.
In fact this is what you know, एक और भी जो बात दादी ने बोली कि ऑनेस्टी, ऑनेस्ट रहना, इस जो पूरा एस्पेक्ट है, तो उसमें क्या हम ऑनेस्ट होते हैं एक्चुअली?
Hmm. हर एक को अंदर पता होता है क्या हो रहा है। आई थिंक अगर हम थोड़ा भी अवेयरनेस में हैं और थोड़ा भी अगर हम कह रहे हैं कि हम अपने आप को देखते हैं, तो हर एक को पता है कि मैं ऑनेस्ट हो रहा हूँ या नहीं हो रहा हूँ। अगर इवन हम छोटी सी बात को थोड़ा सा घुमा कर करने की कोशिश कर रहे हैं, अंदर फील कुछ और कर रहे हैं, बोल कुछ और रहे हैं, then this is not honesty. Project कुछ और करने की कोशिश कर रहे हैं, then it's not honest. But then we all know it inside कि हम क्या कर रहे हैं। लेकिन वही उन्होंने कहा, जितने सच्चे रहेंगे उतना फिर उसके साथ कनेक्शन और अच्छा लगता रहेगा।
ज़्यादा जुड़ता जाएगा।
Obviously the journey becomes very beautiful.
Very true. कुछ और बातें भी साथ सुनते हैं।
मैंने भगवान को कहा मुझे अच्छा चला रहे हो, तो मुझे कहा चल रही हो तब चला रहा हूँ, तुम चल रही हो तब चला रहा हूँ। हर बात में देखेंगे ना, हमारे Purusharth के बगैर भगवान भी क्या करेगा। अगर मेरे, मेरे ऊपर ऑनेस्टी नहीं कहूँगी मेरे में, वो कहेगा ये मेरा बच्चा है। अगर मेरे में ईमानदारी है, वफादारी है, आज्ञाकारी हूँ, जो फरमान करे मैं हाजिर हूँ, तो ब्लेसिंग मांगने से नहीं, एक में ब्लेसिंग मिलती है, प्यार में शक्ति मिलती है, फिर मिलता है वरदान। हो जाएगा बच्ची, ये वरदान है। कभी नहीं संकल्प आएगा ये कैसे होगा, वरदान है। मैं इंग्लिश नहीं जानती, मैं कुछ नहीं, हो जाएगा। कोई साथी मिल जाता, स्थान अच्छा मिल जाएगा। धन के लिए कभी सोचा नहीं है कहाँ से आएगा, तुम सेवा बच्ची करते चल, हो जाएगा, हो जाएगा। तुमको क्या करना है? निष्कामी, निर्लोभी, निर्मोही।
सिस्टर शिवानी दादी ने कहा कि Purusharth करते जाना है। इट्स अगेन जिस स्टेज में आज हम हैं, जहाँ हैं, हमें नहीं मालूम क्या Purusharth करें, कैसे करें और कैसे हमें पता चले कि जो हम कर रहे हैं क्या वही सही है।
Purusharth बहुत गहरा है। It will start from the first few steps to reaching a stage where we are hundred percent soul conscious. तो वो एक हमारी जर्नी है, लेकिन इस जर्नी को स्टार्ट करने के लिए जैसे एक बहुत बड़ा परिवार अभी जुड़ा है जो हर रोज़ ये टीवी का प्रोग्राम देखता है, ये उनका Purusharth है। सी वो उसको एफर्ट कर रहे हैं। बहुत सारे भाई बहनें मिलते हैं जो कहते हैं हम जहाँ भी होते हैं, जो भी कर रहे हैं, हम टाइम निकाल के अपने घर इस प्रोग्राम तक पहुँच जाते हैं। फिर वो Purusharth करते हैं, वो अपने पास नोटबुक रखते हैं, जो जो उनको परमात्मा के जो ज्ञान की पॉइंट्स हैं वो मिलते हैं उसको लिखते हैं, ये Purusharth है। फिर वो Purusharth करते हैं कि नेक्स्ट डे से ही उसको कहीं ना कहीं अपनी सिचुएशंस में उसको अप्लाई करते हैं। अब जिसने इतना Purusharth कर लिया उसको रिजल्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
हम्म,
लेकिन जिसने कहा कि मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मैं तो पहुंच ही नहीं पाता, मैं तो बिज़ी ही बहुत हूँ, हाँ, फिर उसने कहा भगवान तुम्हें मेरी प्रॉब्लम्स ठीक कर दो, तो वो नहीं होने वाला है।
ये मुझसे तो हो ही नहीं सकता ये चीज़।
That is that clear demarcation कि अगर आप सिर्फ कंप्लेंट करते रहेंगे और प्ली करते रहेंगे उसको कि मेरी प्रॉब्लम्स ठीक कर दो या मुझे ही ठीक कर दो, यू नो इवन ये कहना परमात्मा को मुझे शांति दे दो, चलो प्रॉब्लम कोई नहीं, मुझे शांति दे दो, दैट्स ऑल्सो कि मुझे नहीं कुछ करना पड़े, आप वो पार्सल भेज दो, you know it's like that, it's not going to happen.
एक Packet of peace.
A packet of peace, a packet of love, तो it's not going to happen without me making effort. अब उसी तरह जब हम इस विद्यालय में सबसे पहले आते हैं तो हमें कुछ बेसिक मर्यादाएं पता चलती हैं, बेसिक कुछ कि कैसे हम इस यात्रा पर चलें। तो फर्स्ट चीज़ हमें पता चली कि रोज़ मुरली सुनो। तो जैसे रोज़ टीवी का प्रोग्राम ये देख रहे हैं, टेक वन स्टेप फॉरवर्ड कि अब रोज़ मुरली सुननी शुरू करो, this will also be your Purusharth. फिर था रोज़ उतना समय निकाल कर Meditation करो, दिस विल बी योर Purusharth. फिर था भोजन की थोड़ी परहेज़ करो कि अगर आपको अपने मन को प्योरीफाई करना है तो अन्न भी प्योर होना चाहिए। नेगेटिव एनवायरनमेंट, नेगेटिव एनर्जी का अन्न खाया, फिर कहा योग नहीं लग रहा क्योंकि Purusharth नहीं किया, तो Purusharth नहीं किया, रिजल्ट नहीं मिलेगी। ये छोटी-छोटी बातों पर फिर सारा दिन पर अटेंशन रखो कि ये नहीं कि जो स्टडी किया, जो पावर भरी वो जाते ही लीक हो गई। अटेंशन कि मेरा थॉट, वर्ड, एक्शन कैसा होना चाहिए। अब जिसने ये Purusharth कर लिया उसका नेक्स्ट डे मॉर्निंग योग कैसा लगेगा?
हम्म।
बहुत अच्छा लगेगा। नेक्स्ट डे मॉर्निंग योग अच्छा लगेगा, चार्जिंग अच्छी होगी, फिर ये बेसिक Purusharth भी करेगा तो सेकेंड डे कैसा बीतेगा? और भी अच्छा बीतेगा। There you are on a journey. लेकिन जिसने कहा नहीं मेरे पास तो सुबह टाइम नहीं है, नहीं मेरे पास तो उठने के लिए भी you know I am not too tired, मैं नहीं उठ के Meditation कर सकता, सेंटर पे जाना मैं संडे को जाऊंगा, तो देन फिर रिजल्ट भी उतना ही मिलेगा। So we have to be very clear कि बिना Purusharth के रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो जो दादी ने कहा कि परमात्मा ने भी कहा तुम चल रहे हो तो ही तो मैं चला रहा हूँ। तो I just created a scene कि एक पिता का हाथ पकड़ के हम चलना सीखते हैं, लेकिन अगर एक बच्चा बैठ जाए और कहे मुझे चलना ही नहीं है, तो पिता भी क्या करेगा? वो तो अपना हाथ तो दे रहा है, लेकिन हम भी तो उठे ना चलने के लिए। हम कहें मुझे चलना ही नहीं, तो उन्होंने कहा परमात्मा भी क्या कर सकता है फिर। ये एक बहुत बड़ी बात है कि without me taking that one step even God can not do anything to help me. और जो उन्होंने बहुत ब्यूटीफुल ये कहा कि तीन बातें याद रखनी है, निष्कामी, निर्मोही और निर्लोभी। ये भी बहुत डीप लेवल पे, नॉट सिर्फ सुपरफ्लुअस यू नो ऊपर ऊपर के लेवल पे, कि निष्कामी मतलब जिसके अंदर कोई कामना नहीं, डिज़ायर नहीं। इवन डिज़ायर भी ये नहीं कि मुझे ये मिल जाए, चीज़ें मिल जाएं, लेकिन डिज़ायर कि मुझे आपसे कुछ खुशी मिल जाए, आपसे प्यार, ये भी कामना है। जब तक ये कामना होगी दुख तो कुछ ना कुछ लगेगा ही। निर्मोही, जैसे हमने देखा कि अटैचमेंट्स नहीं, डिटैच्ड होके कि दूसरे की स्थिति मुझ पर इन्फ्लुएंस नहीं कर रही। और निर्लोभी तो पता है जिसको किसी भी चीज़ का लोभ नहीं है, जो अपने आप अंदर में कंटेंट है, तो वो दुखी कभी भी नहीं हो सकता। दादियों की एक एक बात को भी अगर हम ले, सिर्फ एक भी बात को ले लें और उसको अप्लाई कर लें, it can create magic.
I don't know why, यही मैं कह रही हूँ कि ये निष्कामी, निर्लोभ, ये शब्द हम बचपन से सुनते आ रहे हैं।
Absolutely right, कुछ भी नहीं है, या
ऐसा कुछ नहीं है कि हमने ऐसे शब्द हैं जो हमने, लेकिन अब यहाँ से सुन के ऐसा लगता है it is possible.
Right, true, because हम we are on the journey ना।
See we feel like doing it. There is a
अब आप एक जर्नी पे हो काफ़ी समय से और आपको ये भी एक प्रोग्रामिंग हो गई है कि जो सुन रहे हैं उसको यूज़ करना है। पहले सिर्फ सुनना होता था, आप कहाँ जा रहे हैं, हम सत्संग सुनने जा रहे हैं, हम कथा सुनने जा रहे हैं। ये अपने अंदर प्रोग्रामिंग कहाँ की थी कि वो सुनने के बाद जो उसकी एक एक बात सुनी है वो इसको यहाँ आकर अप्लाई करना है। That was not done,
वो हमें पता नहीं था ना, हमारे सामने कोई, I think they come across as examples, you know, कि who are implementing this ज्ञान।
इसीलिए एब्सोल्युटली। तो अब क्या होता है फिर, अब जैसे ही वो प्रोग्रामिंग हो जाती है तो हम जो जो बात सुनते हैं वी नो कि ये सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, सुनना, समझना और फिर उसका स्वरूप बन जाना, bringing it into practical embodiment.
हम्म हम्म
और क्योंकि करते करते रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं तो अब ये भी बिलीफ बैठ गया है कि जो सुन रहे हैं वो पॉसिबल तो है, वो पॉसिबल है।
हाँ,
फिर माइंड वर्क करने ये लग जाता है मुझे इसको कैसे अप्लाई करना है।
कहाँ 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 लगा सकता हूँ, अप्लाई कर सकता हूँ।
So it doesn't become all very interesting actually.
That is why I think हम सब ये जो है इस प्रोग्राम को इतना एंजॉय कर रहे हैं।
It's very, very interesting. Absolutely.
फिर दादी के पास थोड़ी देर चलते हैं, सुनते हैं उनके।
कभी अलबेला नहीं बनना, कभी सुस्ती को सुस्ती ना टलाओ, क्योंकि अच्छे काम में सुस्ती आएंगी, बाकी टाइम में फुर्त हो जाएंगे। अच्छा काम करने के लिए हाँ ट्रायल करेंगे, टाइम निकालेंगे, तो इसमें भगवान राजी नहीं होगा। ब्लेसिंग चाहिए, ब्लेसिंग से कितना बल मिलता है, लाइफ क्या से क्या भगवान बना के हमारे हाथों में देता है। तो हमारे पास बाबा कहते हैं स्वर्ग तुम्हारे हाथों में है। कैसे आएगा हमारे हाथों में? कर्म से आएगा ना। कर्म कैसे होगा? पहले हार्ट है, फिर हेड है, फिर हैंड है। मैं चोरी करेंगी या करेंगी, अंदर हाथ बता दी गलत कर रही हो, कोई मुझे देखे नहीं, कर, कर रही हूँ कोई देखे नहीं, पर दिल तो देख रही है ना अपनी, पर मैं दान कर रही हूँ, हाथ तो यही है। दान करने के समय मेरे कितने दिल में अंदर कोई न देखे, भले मुझे महिमा नहीं चाहिए, जितना करो हम्म, कराने वाला करा रहा है, पर कोई चोरी ठगी जरा सा करने का ख्याल भी ना आवे। वो ख्याल आया ना तो कराएगा बुरा काम, वो ख्याल भी ना आए, इससे मुक्त हो जाओ। सदा यही होवे, बस सच्चाई मेरे जीवन की साथी है। तो भगवान कहेगा तो सच्चाई को साथी बनाया है ना, तो सदा मेरा तेरे को साथ है। फिर आप उसके मैजिक देखते चलो, जहाँ भी आप पाँव रखेंगे वो घर स्वर्ग बन जाएगा, देश स्वर्ग बन जाएगा।
सिस्टर शिवानी, जिस तरह से दादी ने शुरू में ही कहा कि सुस्ती नॉट अलाउड, तो अलबेलापन, अ, मतलब कि इस प्रोसीजर पे जो Purusharth की आज हम बात कर रहे हैं उस पर चलते हुए जब हम थोड़ा-थोड़ा कहते हैं कि इट्स नॉट पॉसिबल या हमारे पास टाइम नहीं होता,
आ, दो तरह से, केयरलेसनेस और लेज़ी, दो बातें हो गई। एक अलबेलापन, एक सुस्ती। एक सुस्ती मीन्स लेज़ी और अलबेलापन मीन्स केयरलेस। परमात्मा रोज़ मुरली में हमें गाइडलाइंस देते हैं, क्या सोचना, कैसे सोचना, क्या बोलना, क्या करना। अब उसमें अगर हम अलबेले हो जाते हैं, अलबेले मीन्स हो जाएगा ना, एक दिन में थोड़ी कोई चेंज हो सकता है। अगर आज गुस्सा आ गया सपोज, तो instead of working on myself ऐसे कोई बात नहीं, एक दिन में थोड़ी चेंज हो सकता है।
पॉसिबल, हाँ।
फिर दूसरा अलबेला होगा, बाकी सबको देखो, ये तो कितने सालों से ट्राई कर रहे हैं, ये हुए क्या अभी, तो मेरे को भी तो थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये जो सारी भाषा है ये अलबेलेपन की भाषा है, ये केयरलेस की भाषा है। ये वो बच्चा है जो अपने होमवर्क को पोस्टपोन करता जाता है कि अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, इसको बाद में कर लेंगे। और लेज़ी मीन्स तो बेसिक चीज़ों पे ही लेज़ी, कि पढ़ने के लिए टाइम नहीं है, Meditation करने के लिए टाइम नहीं है।
और जैसे दादी ने कहा कि जो ऐसी बातें होती हैं प्योर और पॉजिटिव, इसमें हम लेज़ी हो जाते हैं, केयरलेस हो जाते हैं। और जो ऑर्डिनरी और दूसरे, अब you know I was just thinking simple चीज़ है, आप एक मूवी देखने बैठ गए, कोई टीवी पे सीरियल देखने बैठ गए, आपके दो घंटे तीन घंटे कब बीत गए आपको नहीं पता।
आप देखते जाते हो। हाँ।
आप Meditation करने बैठे, आप देखेंगे दस मिनट हो गए, पंद्रह मिनट, और वो भी याद।
अच्छा, फिर वो सारे काम भी याद आ जाते हैं मूवी के टाइम पे, तो कितनी बार आप सोचे चलो बाद में कर लेंगे।
एब्सोल्युटली। हम कोई चटपटी बातें सुनते हैं, कोई गॉसिप की बात सुनते हैं, कोई स्टोरी पढ़ रहे हैं, कोई फिक्शन देख रहे हैं, हमें सब कुछ याद होता है। परमात्मा की ज्ञान की बात मुरली पढ़ी, थोड़ी देर के बाद भूल जाती है आज क्या बोला था।
हम्म।
So this is the difference कि जहाँ प्योरिटी है वो यहाँ रिटेन क्यों नहीं होती, और जहाँ इतनी इम्प्योरिटी है वो रिटेन होती है, उल्टा उसको हम और भी इकट्ठा करते जाते हैं। नो गॉसिप में कितना इंटरेस्ट है, और क्या हुआ, और क्या हुआ। ज्ञान की बात में अच्छा ठीक है मुझे मालूम है मैं कर लूँगा। That is that difference. So that's what she says कि अपनी बुद्धि को, मन को स्वच्छ बनाओ ताकि वो प्योरिटी को भी धारण कर सके।
क्यों नहीं रिटेन होती है?
क्योंकि वो जैसे कहते हैं ना, शेरनी के दूध के लिए बर्तन कौन सा चाहिए, सोने का चाहिए।
हम्म।
परमात्मा का ज्ञान भी बहुत प्योर और पावरफुल है, लेकिन बुद्धि आज बहुत सारी दूसरी बातों के कारण थोड़ी कमज़ोर है, उसके अंदर रिटेन ही वो नहीं होते, उस बुद्धि को वही बातों की आदत है। लेकिन ये Purusharth है, ये ऐसे नहीं होगा ना कि एक ही दिन में आपका शिफ्ट हो जाएगा। जितना आप उस बुद्धि को वो वाली बातें देते जाओगे, और दूसरा आप उस बुद्धि को इन बातों से
हटाते जाओ। हम्म।
ये भी नहीं कि मैंने सुबह आधा घंटा मुरली सुनी और फिर दिन में चार घंटा तो गॉसिप कर लिया, फिर तो मेरी बुद्धि का लेवल वहीं का वही है।
ये भी सुना, हाँ।
लेकिन धीरे धीरे बूंद बूंद इसको भरा और उधर से किनारा किया, तब बुद्धि स्वच्छ होती जाएगी और फिर वो केयरलेसनेस, लेजीनेस वो ख़त्म हो जाएगी बिल्कुल। तो वही दादी ने कहा कि ये अलर्टनेस, तो फिर परमात्मा आपके ऊपर राज़ी है। और इतना सुंदर उन्होंने कहा कि स्वर्ग आपके हाथ में है, कि आप जो कर्म करोगे, उन्होंने इतना ब्यूटीफुल बताया, head, heart and hand, this has to be in harmony. और जो उन्होंने कहा this is something we need to remember, कि जब हम कोई गलत कर्म करते हैं तो हमें लगता है कि कोई देखे ना, किसी को पता ना चले कि मैंने ये किया, लेकिन खुद को तो पता है। लेकिन जब कुछ हम अच्छा कर्म करते हैं, जब हम दान करते हैं, तो हम बड़े-बड़े उसके बैनर्स लगाते हैं, बोर्ड्स लगाते हैं।
बैनर्स लगा,
तो दादी ने कहा कि जब अच्छा काम भी कर रहे हो, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, सूक्ष्म में गुप्त रूप से वो हो जाना चाहिए। We should not find the need for appreciation from others for whatever little good that we have done. These are very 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 small things and sometimes we seem to be doing exactly the opposite of what is actually right.
opposite,
तभी तो फिर बुद्धि की क्वालिटी कैसे हो जाएगी, वो दिन ब दिन और भी वीक और तमो प्रधान हो जाएगी। और तब दादी ने कहा फिर ऐसे जब हो जाओगे तो जहाँ पाँव रखोगे वहाँ स्वर्ग होगा, जिस घर में एंटर करोगे वो स्वर्ग होगा, क्योंकि आपके अंदर स्वर्ग है actually. You have cleaned yourself.
You are happy, yes, you are feeling so beautiful, तो हर जगह पे
Yes, absolutely. तो आप जहाँ जाओगे फिर वहाँ स्वर्ग है।
बिल्कुल बहुत सुंदर। और आई थिंक ये, अ, हमारे अवेकनिंग के पूरी फैमिली का बहुत बड़ा सौभाग्य है कि इस कार्यक्रम के माध्यम से हमें दादी के वो जो खास ऐसी बातें और फिर हम, अ, आपसे हम उनको शेयर कर पा रहे हैं, प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंट करना है, व्हाट एक्चुअली दे मीन, वो हमारे सामने आ रहा है।
एब्सोल्युटली, राइट।
थैंक यू सो मच।
अब इसको ट्राई ज़रूर करना है इमीडिएटली।
हाँ बिल्कुल, शांति।
Yes, thank you Shanti.
तो फिर से हम यही कहेंगे कि ट्राई किसे करना है, ट्राई हमें ही करना है जब हमें समझ में आ जाता है। आज भी बहुत सुंदर तरीके से क्लियर बातें, सी अगेन ये सब बातें हमने सुनी हुई थी लेकिन हमें मालूम नहीं था कि ये हमारे ही लिए है। हर बार हमने सोचा शायद उस कहानी का हिस्सा है या चलिए पहले होता था, लेकिन आज जब हमने एक, एक ही नहीं कितनी ही अब आत्माओं को देखते हैं जिन्होंने अपने जीवन में इन्हें इम्प्लीमेंट करके प्राप्ति की है, अनुभव मिला है और उसके बाद ज़िंदगी इतनी सुंदर हुई है। तो क्यों ना हम ट्राई करें, जानते तो थे ही, अब कोशिश ही करने की तो ज़रूरत है। तो कोशिश करके देखें, अनुभव ज़रूर मिलेगा। कोई बात मन में है, कोई अनुभव है आपका, हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आप हमें फ़ोन पर या फिर ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
Awakning with Brahma Kumaris इसमें आज इतना ही, आगे फिर मुलाकात होगी। ओम शांति।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.